Welcome to Shrivastav classes. तो भाई आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ Sixth semester की BA Programme की पॉलिटिकल साइंस। तो भाई आप लोगों की बुक का नाम है अंडरस्टैंडिंग ग्लोबलाइजेशन, हिंदी में बोले तो भाई वैश्वीकरण की समझ। इस सब्जेक्ट का भाई आप लोग सिलेबस देख सकते हैं, आप लोगों की स्क्रीन पे आ रहा है। यह है आप लोगों की फर्स्ट यूनिट। इसमें भाई आप लोगों के टोटल दो चैप्टर थे जो मैं कंप्लीटली आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ। दोनों वीडियोस का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आप लोगों को जो सेकंड यूनिट है इसमें भी आप लोगों के टोटल तीन चैप्टर दिए गए हैं। पहला चैप्टर ये है, दूसरा ये है और तीसरा ये है। इसके भी भाई दो चैप्टर ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ, उन दोनों वीडियोस का भी लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज बात करेंगे भाई इस वीडियो में आप लोगों को जो थर्ड चैप्टर है सेकंड यूनिट का, इसे मैं कम्प्लीटली अच्छे से पढ़ा दूंगा। और बाकी भाई आप नीचे थर्ड यूनिट भी देख सकते हैं, थर्ड यूनिट में भी आप लोगों के तीन चैप्टर जो है यहाँ पे दिए गए हैं। अब भाई ये चैप्टर से रिलेटेड या किसी यूनिट से रिलेटेड आप लोगों के माइंड में कुछ डाउट आए तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो अप करके यहाँ पे अपने डाउट जो है पूछ सकते हैं। बाकी भाई अपना प्यार ज़रूर दिखाइएगा मुझे यहाँ पर भी। चलिए अब चलते हैं अपने चैप्टर की ओर। तो भाई चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा। देखो भाई इस सब्जेक्ट के कंप्लीट Notes जो है वो रेडी हो चुके हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में जो है Notes बनाए गए हैं ईजी लैंग्वेज में, तो आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जो है Notes ले सकते हैं। चलिए बात करते हैं आपके चैप्टर की। भाई आप लोगों के चैप्टर का नाम है भाई ब्रिक्स। तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है भाई, आप लोगों को अच्छे से समझाऊंगा, स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा, डीप में पढ़ाऊंगा बिल्कुल ही। फिलहाल के लिए आप ब्रिक्स का मतलब समझो क्या है। अब भाई ब्रिक्स जो है ये एक ग्रुप है, या आप इसे संगठन भी बोल सकते हो या हिंदी में आप इसे समूह भी बोल सकते हो नॉर्मल लैंग्वेज में। अब किस चीज का ग्रुप है भाई? तो भाई ये पांच देशों का ग्रुप है, यानी कि पांच देशों ने आपस में मिलकर एक ग्रुप बना लिया है, तो उसका नाम है ब्रिक्स। अब वो पांच देश कौन कौन से हैं भाई? तो पांच देश आप लोगों के इसको नाम से ही पता लग जाएगा। बी से है भाई आप लोगों का ब्राजील, और आर से है भाई इसका रूस, आई से है भाई आप लोगों का इंडिया यानी कि भारत, सी से है चाइना, और एस से है भाई आप लोगों का साउथ अफ्रीका यानी कि दक्षिण अफ्रीका। तो आप लोगों को भाई बेसिक जो है समझ में आ चुका होगा ब्रिक्स क्या चीज है। एक संगठन है, पांच देशों का संगठन है। कौन से पांच देश? ये जो आप लोगों की स्क्रीन पे आ रहे हैं। अब थोड़ी सी भाई इसके बारे में बेसिक नॉलेज और लेते हैं और स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं। तो फर्स्ट हेडिंग है भाई हमारी परिचय। तो फर्स्ट पॉइंट हमारा क्या कहता है भाई, ये जो भाई ब्रिक्स शब्द है ना, ब्रिक, मैं यहाँ पे भाई आप लोगों को एक चीज और बताना चाहूंगा। ये जो आप देख रहे हो ब्रिक्स, एस जो है ना यानी कि साउथ अफ्रीका जो है ना, इसमें भाई बाद में जुड़ा है, वो आप लोगों का 2010 में आके जुड़ा है साउथ अफ्रीका। इसमें पहले साउथ अफ्रीका नहीं हुआ करता था, गिनती के चार देश हुआ करते थे, और तब भाई इसे बोला जाता था ब्रिक। फिर जब भाई 2010 में आप लोगों का साउथ अफ्रीका जुड़ गया तो इस वजह से उसको फिर ब्रिक्स बोले जाने लगा। तो ये जो भाई आप लोगों का ब्रिक वर्ड है, ये सबसे पहले किस बंदे ने दिया था, किस इंसान ने दिया था? तो भाई उनका नाम है गोल्डमैन। अब ये थे कौन भाई? ये एक अर्थशास्त्री थे, यानी कि आप बोल सकते हो एक पढ़े लिखे बहुत ज्यादा विद्वान टाइप के इंसान थे ये।
तो इन्होंने भाई 2001 में इस शब्द का सबसे पहला जो है यूज किया था, दिया था ब्रिक शब्द को। बाकी भाई मैं आप लोगों को बता ही चुका हूँ, ये जो ब्रिक है ना, ये जो ब्रिक्स है आपका, ये भाई पांच देशों का ग्रुप है, पांच देशों का एक संगठन है। और आप एक चीज और नोटिस करोगे, ये जो पांच देश आप टोटल देख रहे हो, ये दुनिया में भाई उभरते हुए देश है, यानी कि तरक्की करते हुए देश है। आप देखोगे अमेरिका के बाद या विकसित देशों के बाद मोस्टली इन्हीं सारे देशों का नाम आता है एक सुपर पावर के रूप में। अब थोड़ा भाई इसकी स्थापना वगैरह देख लेते हैं। तो इसकी स्थापना भाई कब हुई थी, यह आपको याद रखना भाई 2006 में इसकी स्थापना हुई थी। कहाँ पे हुई थी भाई? रूस में की गई थी इसकी स्थापना, और तब इसका नाम भाई सिर्फ ब्रिक्स था। बाद में जब 2010 में जाके दक्षिण अफ्रीका भी इसमें जुड़ गया, तब इसे ब्रिक्स जो है कहा जाने लगा। तो मैं अब आपसे आप लोगों को ब्रिक्स ही बोलूँगा, ना कि ब्रिक। और भाई एक बात और याद रखना, इसके भाई सम्मेलन वगैरह तो हुए होंगे, आप समूह बनाया है भाई इन लोगों ने, पांच देशों ने मिलकर, तो फिर बैठक वगैरह भी तो करते होंगे। तो बैठक वगैरह भाई इसकी जो पहली बैठक हुई थी ना, पहला जो शिखर सम्मेलन हुआ था, या आप इसे नॉर्मल लैंग्वेज में बैठक बोल सकते हो, तो वो भाई कब हुआ था इसका? 2009 में हुआ था। ये चीज़ भी आप याद रख लीजिएगा अपनी पर्सनल नॉलेज के लिए भी। अब यहाँ पे भाई आप लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन और आ रहा होगा कि ये जो समूह है पांच देशों का ग्रुप इन लोगों ने बना लिया ब्रिक्स नाम से, तो ये बनाया क्यों है, क्या पर्पस है इसका, मेन मोटिव क्या है, मेन उद्देश्य क्या है, क्यों बनाया गया? क्योंकि भाई इन पांच देशों में क्या हो सके, जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उन सब का सॉल्यूशन ये आपस में हेल्प करके कर सके। ऑब्वियस सी बात है भाई, कोई ग्रुप इस वजह से ही बनाता ताकि उसे मदद मिल सके और लोगों के भी। तो सेम इसी टाइप से भाई इन पांच देशों ने भी, उभरते हुए देश थे भाई, इन्होंने देखा कि हमें ग्रुप बना लेना चाहिए, इस वजह से इन सारे पांचों देशों ने एक ग्रुप बना लिया ताकि एक दूसरे की हेल्प हो सके और तेजी से विकास कर सके। बाकी आप भाई ब्रिक्स की बात करोगे, यानी कि पांच देशों की अगर टोटल कुल मिला के बात करोगे तो विश्व की आबादी का कम से कम भाई इकतालीस प्रतिशत है। फॉर एग्जाम्पल मान लो ये है आप लोगों का पूरा वर्ल्ड, और पूरे वर्ल्ड में भाई सौ प्रतिशत आप लोगों की जनसंख्या है, यानी कि सौ प्रतिशत लोग हैं, उसमें से अकेले इकतालीस प्रतिशत लोग ही इन पांच देशों में आते हैं। तो ये एक बहुत ज्यादा बड़ा अमाउंट है, तो इसे भी भाई याद रखना। इसी टाइप से भाई सकल घरेलू उत्पाद, यानी कि जो मैन्युफैक्चरिंग वगैरह होती है ना प्रोडक्ट वगैरह की, तो उसका भी अगर देखेंगे पूरी दुनिया में चौबीस परसेंट जो है हिस्सा ब्रिक्स देशों के पास ही है। साथ ही साथ भाई व्यापार जो होता पूरी दुनिया में उसका भी सोलह प्रतिशत जो है वो भी ब्रिक्स देशों के पास ही है। अब ये जो सारी मैं आप लोगों को डेटा बता रहा हूँ, ये जस्ट आप लोगों की बेसिक नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, ताकि आप पेपर वगैरह में अगर आंसर वगैरह लिखो तो इसे यूज़ कर लो और आपको मार्क्स वगैरह थोड़े अच्छे मिल जाए। बाकी आप याद रखना चाहते हो तो रखो, अदरवाइज कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि एमसीक्यूज क्वेश्चन तो वैसे भी आप लोगों से नहीं पूछे जाते पेपर में। अब भाई मैंने आप लोगों को आबादी में बता दिया, यानी कि जनसंख्या में जो है इकतालीस प्रतिशत है ब्रिक्स के पांच देश।
उत्पादन में भाई आप लोगों के 24 प्रतिशत है, व्यापार में आप लोगों के 16 प्रतिशत है। इसी टाइप से जो जीडीपी है ना उसमें भी भाई 23 प्रतिशत है, ये पांच देश मिलकर टोटल पूरी दुनिया के। और यहाँ पे भाई दोबारा से मैंने लिख रखा है लगभग 18 प्रतिशत जो है ये विश्व के व्यापार में अपनी भूमिका निभाते हैं। तो आपके माइंड में अभी क्वेश्चन आएगा कि भाई अभी तो आपने 16 प्रतिशत बताया था और अब आप 18 प्रतिशत कह रहे हो। तो देखो भाई हर बुक में हर डेटा जो है वो अलग-अलग आप लोगों को मिलेगा, बिल्कुल एग्जैक्ट कोई भी डेटा नहीं होता, बुक्स वाइज चेंज होता रहता है। इस वजह से जो है यहाँ पे थोड़ा चेंजेस हुए हैं और यहाँ पे लगभग वर्ड का यूज़ करा है, यानी कि कोई भी एग्जैक्ट नहीं होता। तो इससे आप टेंशन फ्री रखिए, आप 16 भी लिख सकते हो, 18 भी आप लिख सकते हो, बस उससे पहले लगभग वर्ड का आप यूज़ कर दीजिएगा। अब भाई ये जो पांच देश हैं टोटल आप लोगों के जो ब्रिक्स नाम से जिन्हें जाता जाना जाता है, तो इन सारे पांच देशों को भाई टोटल क्या बोला जाता है, आर फाइव भी बोला जाता है। आर फाइव क्यों बोला जाता है? क्योंकि अगर आप एक बात नोटिस करोगे तो ये जितने भी पांच देश हैं इनकी भाई जितनी भी करेंसी यानी कि यहाँ पे जो जो भी पैसा चलता है उसका नाम जो है वो आर से ही शुरू हो रहा है, उसका पहला अक्षर ही भाई इनकी करेंसी का आर है। फॉर एग्जाम्पल आप इंडिया में देखोगे, इंडिया में क्या चलता है भाई, पैसे रुपए चलते हैं, रुपए, तो रुपए आर। ऐसी रूस में देखोगे तो रूस में भाई आप लोगों की रूबल चलती है, उनके पैसों का नाम क्या है, रूबल, तो वो भी आर से शुरू हो रहा है भाई। इसी टाइप से जो बाकी तीन कंट्री हैं उनके भी पैसों का नाम आर से ही शुरू हो रहा है, इस वजह से इन्हें आर फाइव देश भी बोला जाता है। तो I hope आप लोगों को जो बेसिक नॉलेज है पूरी कंप्लीटली समझ में आ चुकी होगी। ये जस्ट आप लोगों के लिए बेस मैंने समझाया था ताकि आप पेपर में आपसे पूछे ब्रिक्स के बारे में तो पहले ही आप थोड़ा बहुत ब्रिक्स के बारे में बताओगे एंड then फिर उद्देश्य वगैरह पे आओगे, फिर जो आगे और बातें पढ़ाऊंगा उन सब पे आओगे। तो ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को आंसर भी लिखना है। तो अब बात करते हैं भाई आप लोगों के ब्रिक्स के उद्देश्य के, यानी कि पर्पस क्या है भाई ब्रिक्स को बनाने के लिए, क्यों बनाया गया था ब्रिक्स, अब बन गया तो उसके आगे के और पर्पस क्या है वो सब चीजें पढ़ेंगे। अब पहला पर्पस है भाई ब्रिक्स का कि जो अमेरिका है और जो पश्चिमी देश है, पश्चिमी देश यानी कि अमेरिका की साइड के, यूरोप वगैरह के जो देश हैं, इन सारे देशों की बहुत ज़्यादा आप देखोगे पूरे वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा चलती है, इनका प्रभुत्व है, इनका बोलबाला बहुत ज़्यादा है। तो इस बोलबाले को कम करना इनका मेन मोटिव है। क्यों? क्योंकि भाई जो व्यवस्था वगैरह है वो सारी न्याय संगत हो सके, उनमें न्याय हो सके और व्यवस्था सारी जितने विश्व में जो भी सिस्टम वगैरह चलता है उनमें न्याय हो सके और वो सारी चीज़ें बैलेंस तरीके से हो। इस वजह से इनका मेन मोटिव ये है कि अमेरिका और पश्चिमी देशों का जो प्रभुत्व है, जो बोलबाला, उसे कम करना इनका मेन मोटिव है। क्योंकि आप देखोगे भाई जो पूरे विश्व में सिस्टम वगैरह जो भी चलता है या जो भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन वगैरह बड़ी-बड़ी संस्थाएं हैं पूरे विश्व में, उन सभी में भाई क्या होता है, अमेरिका की बहुत चलती है या पश्चिमी देशों की बहुत चलती है। तो ये भाई न्याय संगत थोड़ी है, ये सही थोड़ी है।
होना चाहिए तो भाई सभी इक्वल, सभी सभी देशों को इक्वल स्थान मिलना चाहिए, तब जाके भाई न्याय माना जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। चलो भाई बढ़ते हैं अपने दूसरे उद्देश्य की ओर। दूसरा अगला उद्देश्य भाई इनका यही है, जो अंतर्राष्ट्रीय बड़ी बड़ी संस्थाएं हैं, विश्व लेवल की जो भी संस्थाएं हैं, डिपार्टमेंट बने हुए हैं, आपने यूएनओ पढ़ा था ऊपर, वो भी उसकी बहुत सारी एजेंसीज वगैरह पढ़ी थी ऊपर से, मेरा मतलब भाई आपने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था, तो वो सब क्या थी भाई, आप लोगों के अंतर्राष्ट्रीय संगठन ही तो थे वो, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं थी भाई वो आप लोगों के विभाग थे वो आप लोगों के, या आप डिपार्टमेंट वगैरह भी बोल सकते हो। तो उन चैप्टर्स में मैंने आप लोगों को बताया था ये जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं, डिपार्टमेंट है, इनमें भाई बहुत ज़्यादा जो है गलत चीज़ें होती है। फॉर एग्जांपल पहली गलत चीज़ मैंने अभी आप लोगों को बताई, जो अमेरिका है और पश्चिमी देशों को ज़्यादा बढ़ावा दिया जाता है, इन्हीं की चलती है, जबकि बाकी छोटे देशों की यहाँ पे कोई सुनवाई नहीं होती है। तो इन सारी संस्थाओं में भाई सुधार करना भी ब्रिक्स का मेन मोटिव है। बढ़ते हैं भाई अगले की ओर। अगला मेन पर्पस क्या है, मेन मोटिव क्या है इनका, जो विश्व लेवल के मुद्दे होते हैं ना, यानी कि पूरे विश्व के लेवल के कोई मुद्दे हैं, उन पे भाई कोई डिसीजन वगैरह लेना है, कोई निर्णय वगैरह लेना है, तो वो जो निर्णय का, वो जो डिसीजन लेने का जो प्रोसेस होगा ना, उसका लोकतांत्रिकरण भी भाई करना इनका मेन मोटिव है। अब ये लोकतांत्रिकरण से क्या मतलब है, यानी कि वो जो डिसीजन वगैरह लिया जाएगा विश्व लेवल के मुद्दों का, वो सही ढंग से होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ अमेरिका या पश्चिमी देशों के ही हित में डिसीजन लिया जाए, उनके फायदे की ही बात के लिए डिसीजन करा जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसमें सभी देशों को समान अधिकार मिलना चाहिए, सभी देशों की सुनवाई होना चाहिए, सभी देशों का एक वोट प्रोसेस वगैरह होना चाहिए। तो इस चीज़ को ही लोकतांत्रिकरण बोला गया है। तो अगला उद्देश्य भाई ब्रिक्स का यही है कि जो जलवायु परिवर्तन है, आतंकवाद है, विश्व व्यापार है, परमाणु ऊर्जा है, इस जैसे और भी जितने भी विश्व लेवल के मुद्दे हैं, इन सब में जो भी समस्याएं आ रही हैं उनका अच्छे से समाधान करना, उनका उचित तरीके से समाधान करना, ये भी इसका एक मोटिव है। अब ये सारी चीज़ें तो भाई आप कॉमनली जानते ही होंगे कि जलवायु परिवर्तन क्या है, आतंकवाद क्या है, विश्व व्यापार क्या है और परमाणु ऊर्जा क्या है। अगर आप लोगों को नहीं पता तो भाई मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये जो जलवायु परिवर्तन है या आप भाई नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे बहुत अच्छे से, या नेक्स्ट यूनिट में आप बहुत अच्छे से पढ़ोगे। फिलहाल के लिए मोटे तौर पे इतना समझ लो, जलवायु परिवर्तन का मतलब यहाँ पे ये बोल रखा है जो पर्यावरण के साथ नुकसान वगैरह हो रहा है आजकल, तो इसका समाधान करना भी भाई ब्रिक्स का उद्देश्य है। आतंकवाद जो फैल रहा है भाई पूरे विश्व में, इसको कम करना, इनका सॉल्यूशन निकालना, ये भी एक उद्देश्य है ब्रिक्स का। साथ ही साथ भाई विश्व व्यापार में जो धांधलेबाजी चल रही है, जो भी दिक्कतें वगैरह आ रही है, उन सब चीज़ों का समाधान निकालना, ये भी मोटिव है भाई ब्रिक्स का। और साथ ही साथ परमाणु ऊर्जा को कम से कम उपयोग करना, कम से कम उपयोग करने के लिए देशों को जागरूक करना, ये भी इसका एक मेन मोटिव है। और परमाणु ऊर्जा को, परमाणु बमों को कैसे कम किया जा सके, ये भी इसका एक मोटिव है। पढ़ते हैं भाई अगला उद्देश्य क्या है इसका। अगला उद्देश्य है भाई जो इसके सदस्य देश है, कितने? पांच सदस्य देश है, हमने पढ़ा है भाई पांच ही देश है इसमें, और तो कोई देश नहीं है। तो इन देशों का भाई लाभ कराना और इनकी आपस में हेल्प करना, ये भी इस, एक इसका मोटिव है। यानी कि ये ब्रिक्स चाहता है भाई, इसका ब्रिक्स बनाया इस वजह से गया है ताकि ये चाहें कि पांच देश क्या करेंगे, अलग अलग सेक्टर में एक दूसरे की हेल्प करें, तरक्की करें और साथ ही साथ उस तरक्की से लाभ कमाएं। अगला पर्पस क्या है भाई, अगला उद्देश्य क्या है ब्रिक्स का? अगला उद्देश्य है ये जो पांच देश हैं टोटल ब्रिक्स के, इन पांच देशों में आप देखोगे कि थोड़े बहुत भाई विवाद तो हैं, हर किसी के साथ होते रहते हैं, फिर चाहे वो कोई भी देश हो। फॉर एग्जाम्पल आप इंडिया और चाइना देख सकते हो, इंडिया और चाइना का विवाद कितना होता रहता है। तो इन विवादों को कम से कम किया जा सके, ये भी एक इसका अगला पर्पस है। जो देशों की नीति होती है, फॉर एग्जाम्पल भाई भारत ने कोई नीति बनाई तो चाइना उसमें कोई भी दखल अंदाजी ना करे, ये भी इसका मेन पर्पस है। साथ ही साथ जो समानताएं वगैरह हैं वो भी, उसमें भी कोई हस्तक्षेप ना करे। कहने का मतलब यही है, ये पांच के पांच देश जो हैं वो एक दूसरे के इंटरनल मामले में हस्तक्षेप ना करे, अपना हाथ पैर कुछ भी ना अड़ाए। तो सातवां पढ़ते हैं भाई, सातवां उद्देश्य है भाई इसका आर्थिक विकास करना, साथ ही साथ व्यापारिक सहयोग को बढ़ावा देना। यानी कि जितने भी पांच देश हैं इन सब में तरक्की हो, आर्थिक विकास हो, ये इसका मोटिव है। और आर्थिक विकास कैसे होगा, तरक्की कैसे होगी, जब ये पांच के पांच देश जो है एक दूसरे की हेल्प करेंगे व्यापार में, तब जाके जो है इन सब देशों का आर्थिक विकास होगा, तरक्की होगी। बढ़ते हैं भाई आठवें पॉइंट की ओर। आठवां पॉइंट है भाई सदस्य देशों के बीच समान आर्थिक लाभ का वितरण करना। यानी कि ये जो पांच देश हैं भाई आप लोगों के ब्रिक्स के अंदर, अब पांच देशों ने भाई आपस में सहयोग कर लेंगे, आपस में एक दूसरे की हेल्प कर देंगे व्यापार में, अब फिर जाके भाई तरक्की कर लेंगे पांच देश। अब पांच में से कोई सा भी देश ऐसा ना हो कि भाई को बहुत ही ज़्यादा अमीर हो गए, बहुत ही ज़्यादा तरक्की कर ली, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी ना हो। हो तो भाई इक्वली सारे तरक्की करें, अदरवाइज कोई भी ना करे। जो लाभ हो उसका वितरण समान तरीके से हो, ये इसका अगला मेन मोटिव था और लास्ट मोटिव था। तो I hope आप लोगों को इसके आठ के आठ जो है उद्देश्य समझ में आ चुके होंगे अच्छे से। अब पेपर में भाई आप लोगों को इतना शॉर्ट शॉर्ट में तो नहीं लिखना, मैंने आपके लिए लिख रखा है पेपर में, अगर आपसे पूछे तो प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, ये जो आप लोगों को इनके बारे में बातें बता रहा हूँ बस इन्हें ही एक्सटेंड करके लिख दोगे तो भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर जो है मिल जाएंगे। बढ़ते हैं भाई आप लोगों की नेक्स्ट हेडिंग की ओर। नेक्स्ट हेडिंग है भाई आप लोगों की वैश्विक व्यवस्था में ब्रिक्स। यानी कि भाई इस हेडिंग में अब हम ये पढ़ेंगे, ये जो ब्रिक्स संगठन है ना पांच देशों का, तो इसकी भाई पूरी दुनिया में क्या है, इसके साथ तालमेल कैसा है, ये सब चीज़ें पढ़ेंगे। राजनीति में क्या हो रहा है भाई, इसका ब्रिक्स का हाल, आर्थिक व्यवस्था में क्या हाल हो रहा है भाई ब्रिक्स देशों का, ये तो ये सब चीज़ें पढ़ेंगे। तो पढ़ते हैं भाई स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले भाई हम राजनीति के बारे में पढ़ेंगे कि जो पूरे विश्व की राजनीति है उसमें क्या योगदान देता है भाई ब्रिक्स, उसमें क्या करता है क्या नहीं करता, वो स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं। तो देखो भाई जो ब्रिक्स है ना, ब्रिक्स चाहता ही यही है, उसका उद्देश्य यही है कि पूरे विश्व की जो राजनीति है उसमें भाई शांति बनी रहे, उसमें सुरक्षा बनी रहे और सबका जो है विकास हो। साथ ही साथ जो भी सिस्टम वगैरह चलता है वो न्याय संगत हो, यानी कि सब कुछ न्याय के तरीके से हो और निष्पक्ष तरीके से हो, यानी कि जांच पड़ताल सब चीज़ों की बढ़िया तरीके से होनी चाहिए। साथ ही साथ भाई ब्रिक्स और क्या करता है, ब्रिक्स ये जो पांच देश थे ना टोटल, इनको क्या करता है भाई, इन्हें सलाह वगैरह देता है। आप सलाह भाई कैसे और किस चीज़ के लिए सलाह भाई इसलिए देता है भाई, जो भी प्रॉब्लम्स आ रही है, जो भी चुनौतियां वगैरह आ रही है राजनीति में इन पांच देशों को, उनसे रिलेटेड भाई उन्हें सलाह देता है ताकि विश्व लेवल पे जो है ब्रिक्स देशों की सभी देशों के साथ बनी रहे, राजनीति अच्छी चलती रहे। और साथ ही साथ भाई ये वैश्विक जो राजनीतिक व्यवस्था है उसके पुनर्गठन पे बल देता है। पुनर्गठन यानी कि जो विश्व में जो राजनीतिक व्यवस्था चल रहा है, राजनीति का सिस्टम चल रहा है, उसको कहता है दोबारा से बनाओ, उसको दोबारा से गठित करने पे ज़्यादा फोकस करता है। क्यों? क्योंकि आज के टाइम पे तुम विश्व में देखोगे जो राजनीति है उसमें भाई सिर्फ अमीर देशों का ही बोलबाला हो रहा है, विकासशील देशों को या गरीब वाले देशों को तो पूछा तक नहीं जाता। तो इस वजह से ये क्या करता है, ये चाहता है और ये इस चीज़ के लिए ही काम करता है कि भाई जो विश्व की राजनीति है, व्यवस्था है, उसका दोबारा से गठन किया जा सके, उसे दोबारा से बनाया जा सके, इस चीज़ पे जोर देता है। अब पढ़ते हैं भाई वैश्विक व्यवस्था पर। अभी तक जो भी बातें पढ़ी आपने वो विश्व की राजनीति को लेकर थी। अब भाई विश्व के आर्थिक व्यवस्था को लेकर भाई ब्रिक्स के बारे में क्या विचार है, ब्रिक्स क्या चाहता है, वो सब पढ़ेंगे। या आप इसे ये भी बोल सकते हो कि भाई जो ब्रिक्स है ना, उसकी जो वैश्विक व्यवस्था है उसमें भूमिका वगैरह कैसी है। पेपर में आप लोगों से क्वेश्चन ऐसे ही भी पूछ सकता है कि वैश्विक व्यवस्था पर ब्रिक्स की भूमिका का वर्णन करो। तो आप लोगों को पहले राजनीति के बारे में बता देना है, फिर आर्थिक व्यवस्था के बारे में, और फिर ऐसी धीरे धीरे करके जो जो पढ़ाता जा रहा हूँ ये सब चीज़ें जो है आप लोगों को बता देनी है। तो पढ़ते हैं भाई विश्व की आर्थिक व्यवस्था में क्या चाहता है ब्रिक्स। अब ये जो भाई ब्रिक्स है ना, ये क्या करता है, ये अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय और मौद्रिक प्रणाली है ना, तो इसमें भाई सुधार करने की कोशिश करता है। अब ये अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय और मौद्रिक प्रणाली क्या चीज़ है, यानी कि पूरे विश्व में जो पैसों का लेन देन वाला सिस्टम चलता है, इस चीज़ में सुधार करने के लिए बोलता है। साथ ही साथ भाई कहाँ पे किस विकास के लिए कहाँ कितना पैसा लगना चाहिए, किसकी हेल्प की जानी चाहिए, किसको कितना पैसा देना चाहिए, किसको कितनी मदद होनी चाहिए, इन सब में भी सुधार करने की कोशिश करता है और इसी सब चीज़ को कहा जाता है अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय एवं मौद्रिक प्रणाली। साथ ही साथ आप देखते हो कि कुछ देशों की करेंसी जो है बहुत लेवल होती जा रही है, जिस वजह से क्या हो रहा है, कुछ देशों की करेंसी गिरती जा रही है। तो इस चीज़ को भी ठीक करना, ये सब इसके लिए कोशिश करता है ब्रिक्स। साथ ही साथ भाई ब्रिक्स और किस चीज़ पे ध्यान देता है, ये ध्यान देता है कि भाई व्यापार और निवेश जो है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ोतरी हो। इस वजह से ही जो ब्रिक्स देश है ना, ये बहुत ज़्यादा भाई व्यापार और निवेश वगैरह करते हैं पूरे विश्व के साथ। आपने नोटिस करा ही होगा भाई, पांच उभरते हुए देश हैं ये और बहुत ज़्यादा जो है एक्टिव रहते हैं ये पूरी दुनिया में। तो भाई आप लोग जो है आर्थिक व्यवस्था के बारे में भी समझ चुके होंगे। अब पढ़ते हैं भाई, तो भाई आगे करता है ये विकासशील राष्ट्रों की आवाज़ है एक तरीके से ब्रिक्स। अब वो कैसे भाई, आपने देखा होगा विश्व में जो भी नीतियां वगैरह बनाई जाती हैं, चाहे वो पर्यावरण से रिलेटेड हो, जलवायु से रिलेटेड हो, व्यापार वगैरह से रिलेटेड हो, किसी भी चीज़ से रिलेटेड भाई नीतियां हो या जो भी प्लानिंग वगैरह करी जाती है वर्ल्ड लेवल पे, उन सब में भाई पश्चिमी देशों का हित होता है। यानी कि जो अमेरिका है या यूरोप है और अमीर जो कंट्रीज़ हैं उनका ही बोलबाला होता है, उनकी ही ज़्यादा सुनवाई होती है और छोटे देशों को और विकासशील देशों की कोई भी सुनवाई नहीं होती है। जिससे इससे क्या हो रहा है भाई, ये जो छोटे देश है ना और ज़्यादा कमज़ोर होते जा रहे हैं, अपंग होते जा रहे हैं। अब ऐसे में भाई क्या हुआ है, ब्रिक्स बन गया। अब पांच देशों ने मिलकर ग्रुप बना लिया और पांच देश जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग हो गए हैं। पहले से तो थे ही ये पांच के पांच देश स्ट्रोंग, लेकिन अब एक साथ मिलके स्ट्रोंग हो गए हैं और इतने स्ट्रोंग हो गए हैं कि भाई अब इनसे बड़ा कोई संगठन या कोई देश जो है है ही नहीं। पहले अमेरिका भाई इन सबसे बड़ा हुआ करता था, लेकिन अब ये पांच देश टोटल मिलकर एक साथ आ गए हैं, तो अब ये अमेरिका इनके आगे कुछ नहीं है। इस वजह से ही ये एक साथ हुए हैं ताकि पश्चिमी देशों को या विकास जो विकसित देश हैं बड़े-बड़े उनको टक्कर दे सके और व्यवस्थाएं वगैरह चल रही हैं विश्व में उन सबको ठीक करा जा सके। इस वजह से भाई हम कह सकते हैं ये जो ब्रिक्स है ये विकासशील देशों में क्या कर रहा है, एक आवाज का काम कर रहा है विकासशील देशों की, क्योंकि पूरी दुनिया में भाई ये क्या करता है, विकासशील देशों के बारे में बताता है, विकासशील देशों का क्या करता है, हित रखता है, जो भी नीतियां वगैरह बनती हैं उन सब में विकासशील देशों की बात करता है। अब भाई आतंकवाद के बारे में पढ़ लेते हैं कि आतंकवाद से रिलेटेड भाई इसने क्या करा। और आतंकवाद तो आपको पता ही है विश्व का ही मुद्दा है, किसी एक देश जो है उसकी प्रॉब्लम नहीं है ये आतंकवाद, बल्कि पूरी दुनिया की प्रॉब्लम है, पूरी दुनिया में ही आतंकवाद फैला हुआ है। तो अब इसके लिए भाई ब्रिक्स क्या करता है वो पढ़ते हैं। अब ये जो ब्रिक्स है ना भाई, पांच देश मिलकर एक ग्रुप बना लिया। ब्रिक्स भाई क्या करता है, ये भारत को ही नहीं बल्कि और भी जो देश हैं ब्रिक्स के उन सबको आतंकवाद के खिलाफ लड़ने के लिए भाई एक मंच प्रोवाइड कराता है। कहने का मतलब ये है कि ये हेल्प करता है भाई भारत को आतंकवाद से लड़ने के लिए। साथ ही साथ भाई क्या करता है, और मजबूती से खड़ा होने के लिए, यानी कि भारत जो है आतंकवाद के खिलाफ और ज़्यादा अच्छे से एक्शन ले सके, इस चीज के लिए भाई क्या करता है, उसे सुविधा वगैरह प्रोवाइड कराता है, उसकी हेल्प करता है भारत की। साथ ही साथ आतंकवाद से संबंधित जो नीतियां, जो भी प्लानिंग वगैरह बनाती हैं, तो उन सब के लिए भी भाई भीतर से काम करता है, भीतर यानी कि डीप में काम करता है ये ब्रिक्स। ओवरऑल बोलूं तो भाई साफ सीधा सा बात है कि आतंकवाद के खिलाफ ही सारे काम करता है ब्रिक्स और सारे सदस्य देशों की हेल्प करता है, आतंकवाद से लड़ने के लिए नीतियां वगैरह बनाता है और साथ ही साथ आतंकवाद से लड़ने के लिए हेल्प वगैरह भी करता है। चलो भाई अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है भाई आप लोगों का वैश्विक समूह। वैश्विक समूह से भाई इनका मतलब है जो विश्व में बड़ी-बड़ी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, संस्थाएं हैं, उनकी बात हो रही है भाई। तो उन सब में भाई मैंने आप लोगों को पढ़ाया था ऊपर ही, उन सब में भाई क्या करता है ब्रिक्स, उन्हें ठीक करने की कोशिश करता है। उनमें जो भाई पश्चिमी देशों का हित लिया जाता है, पश्चिमी देशों की फायदे की बात होती है, उन सब में भाई उन सब चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करता है, न्याय संगत बनाने की कोशिश करता है, उन सबको लोकतांत्रिक बनाने की कोशिश करता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये भारत की भी हेल्प करता है संयुक्त राष्ट्र में जुड़ने की। अब संयुक्त राष्ट्र संघ आप लोग ऊपर पढ़ चुके हो पहले वाले चैप्टर में ही, तो उसमें भी भाई मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, भारत जो है संयुक्त राष्ट्र जो है उसके सुरक्षा परिषद में जुड़ने की कोशिश कर रहा है भारत, यानी कि स्थायी सदस्य बनने की कोशिश कर रहा है। लेकिन हर बार क्या होता है भाई, हर बार चीन जो है वो टांग अड़ा देता है। अब ऐसे में भाई अब चीन भी पांच देशों के ग्रुप में आ चुका है भारत के साथ ही, तो अब टांग अड़ाने में जो है चीन भी हिचकिचाएगा। तो इस वजह से अब जो है ये चीज जो है आपस में जो भारत और चीन के विवाद है ये सुलझ सकते हैं ब्रिक्स की भी हेल्प से। और साथ ही साथ जो है जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं वगैरह हैं, इनमें भी जो चीन और भारत के विवाद वगैरह होते हैं, इन सब का भी समाधान किया जा सकता है, बातचीत हो सकता है और ये आप अपनी जितने भी विवाद हैं उन सबका शांति से निपटान जो है उसका कर सकते हैं। साथ ही साथ मान लो पहले भाई ए, मान लो ये जो पांच देश इसमें भारत को छोड़ के भारत को छोड़ के बाकी चार देश बचे ना, मान लो भाई भारत के सपोर्ट में चार में से मान लो दो हो और बाकी दो ना हुए पहले, तो दिक्कत वाली बात थी। लेकिन अब भाई पांच देशों में ग्रुप में आने की वजह से तो अब ये विरोध भी नहीं कर सकते भारत का, यानी कि पक्ष अगर नहीं लेना चाहते, ये दो देश भी मान लो पक्ष नहीं लेना चाहते भारत के, लेकिन अब ये विरोध भी नहीं कर सकते। अब ये कहेंगे हम पक्ष भी नहीं ले रहे, हम विरोध भी नहीं कर रहे, तो ऐसा भी हो सकता है। अब ये क्या कर देंगे भाई, समर्थन करने की ही उल्टी कोशिश करेंगे, हम समर्थन जो है वो ले सकते हैं इन लोगों से। तो I hope आप लोगों को समझ में आ चुके होंगे, ये पूरी हेडिंग थोड़ी अटपटी सी थी, बट आप याद रख लीजिएगा, पेपर में आप लोगों से इस तरीके से ही क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई वैश्विक व्यवस्था पर जो ब्रिक्स की भूमिका वगैरह है या ब्रिक्स का जो योगदान है वो सब चीज़ें बताओ, या वैश्विक व्यवस्था पर भाई भारत के लिए क्या योगदान रहा है ब्रिक्स के साथ, वो सब चीज़ें पूछ लेगा, तो थोड़ा बहुत याद जरूर रख लीजिएगा। चलिए अब पढ़ते हैं भाई अपनी नेक्स्ट हेडिंग। नेक्स्ट हेडिंग है भाई हमारी ब्रिक्स की संरचना और संस्थागत तंत्र, यानी कि भाई इसके अंदर हम ये पढ़ेंगे कि ब्रिक्स जो है वो काम वगैरह कैसे करता है। तो ऑब्वियस सी बात है भाई, जब हमने यूएनओ पढ़ा था वो भी एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन था, उसमें क्या होता था भाई यूएनओ में उसने अपने हर काम के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट बना दिए थे। इसी टाइप से भाई जो हमारा ब्रिक्स है इसने भी दो चार संस्थाएं आप कह सकते हो या संरचना आप कह सकते हो या आप डिपार्टमेंट कह सकते हो, वो भी उनने दो चार डिपार्टमेंट जो है बना दिए हैं। और उन दो चार डिपार्टमेंट से कौन कौन से हैं भाई, पहला पहला है आप लोगों का NDB और दूसरा है भाई आप लोगों का CRA। अब इनके बारे में स्टेप बाय स्टेप थोड़ा डीपली पढ़ेंगे, हो सकता है और भी हो, लेकिन आपको यही पढ़ाया गया है और यही इंपॉर्टेंट है, यहीं से आप लोगों का क्वेश्चन जो है पूछा जाता है। तो अब हुआ क्या भाई, हुआ ये कि 2014 में भाई ब्राजील में एक सम्मेलन हुआ, और सम्मेलन किसका भाई, ब्रिक्स का ही सम्मेलन हुआ। मैंने आप लोगों को बताया ब्रिक्स की जो है बैठक वगैरह होती थी, और पहली बैठक भाई इसकी मैंने बताया था 2009 में हुई थी भाई, आप लोगों ने ऊपर पढ़ा था। तो इसकी छठी बैठक कब हुई, 2014 में हुई। अब इस बैठक में ये जो छठी बैठक थी जो 2014 में हुई थी, इस बैठक में भाई जितने भी पांच देश थे उन सब के नेता वगैरह सब आए हुए थे भाई यहाँ पे, और साथ में ये सारे नेता और इन सारे पांच के पांच देशों ने भाई क्या कर रखा था, 100 अरब डॉलर के क्या कर रखा था, एक तरीके से रिजर्वेशन बना दिया था, यानी कि सब देशों ने अपनी तरफ से पैसे दिए ताकि कोई प्रॉब्लम वगैरह में फंसेगा तो ये पैसे तब काम आएंगे। तो कितने थे भाई टोटल, 100 अरब डॉलर थे। तो इसके साथ भाई सभी नेताओं ने मिलकर इस सम्मेलन में, इस बैठक में दो डिपार्टमेंट बना दिए। अब दो डिपार्टमेंट किस किस चीज के लिए बनाए भाई, यानी कि 100 अरब डॉलर को इन लोगों ने क्या करा, दो डिपार्टमेंट में बांट दिया। इस चीज के लिए दो डिपार्टमेंट बना दिए। पहला है भाई एक बैंक बना दिया, और दूसरा एक जो डिपार्टमेंट बनाया है वो भी एक तरीके से बैंक टाइप का ही डिपार्टमेंट है। अब इन दोनों डिपार्टमेंट का काम क्या था भाई, पहला जो डिपार्टमेंट है वो है आप लोगों का NDB, जिसका फुल नाम है भाई न्यू डेवलपमेंट बैंक। यानी कि कहने का मतलब ये है, पहला जो डिपार्टमेंट इन लोगों ने बना दिया वो बना दिया इन लोगों ने बैंक बना दिया है पांच देशों के लिए। और दूसरा जो डिपार्टमेंट बनाया है उसका भाई पूरा नाम है इसका आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था, यानी कि ये एक टाइप का डिपार्टमेंट बना दिया। और इस डिपार्टमेंट का भाई काम क्या होगा, ये जो पांच देश थे ब्रिक्स के, इन पांच देशों में अगर कोई भी आकस्मिक प्रॉब्लम होती है, यानी कि कोई भी इमरजेंसी वाली अचानक से कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है, तो ये पैसे देगा। और ये जो बैंक बनाया है ये क्या करेगा, ये कब पैसे देगा, ये कब हेल्प करेगा, जब मान लो इन पांच देशों को कोई विकास करना हो, कोई तरक्की कर तरक्की करना हो, कोई परियोजना वगैरह बनाना है, कोई काम वगैरह करना है, तब ये पैसे देगा, लोन वगैरह देगा। तो ऐसे करके भाई ये दो डिपार्टमेंट जो है बनाए गए हैं ब्रिक्स के। कब बनाए गए भाई, 2014 में बनाए गए। कहाँ पे बनाए गए भाई, ब्राजील में ये सम्मेलन हो रहा था तब बनाए गए थे। और कौन सा सम्मेलन हो रहा था भाई, आप लोगों का छठा ब्रिक्स सम्मेलन जो है हो रहा था। इसमें भाई पैसे कितने थे ये भी याद रखना, 100 अरब डॉलर थे भाई। और कौन कौन से डिपार्टमेंट बनाए गए थे भाई, एक तो था तुम्हारा न्यू डेवलपमेंट बैंक और दूसरा था आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था। अब भाई ये दो संगठन तो बना दिए, यानी कि दो डिपार्टमेंट तो बना दिए थे ब्रिक्स के, लेकिन इन्होंने अपना काम जो है वो कब चालू करा? 2015 में जाके जो है चालू करा था काम। लेकिन समझौते बातचीत वगैरह कब हो गई थी भाई? पूरा साइन वाइन सारा लिखा पढ़ी वाला काम जो है वो इसका 2014 में ही कंप्लीट हो गया था, लेकिन काम करना इन लोगों ने 2015 में स्टार्ट किया। अब भाई इन दो डिपार्टमेंट के बारे में थोड़ा डीप में जान लो, मतलब इतना भी डीप में नहीं पढ़ा हुआ कि आपको यूपीएससी क्रैक करवा दूं, बट गारंटीड है कि आपसे पेपर वगैरह में या नॉर्मली किसी पेपर में ही पूछेंगे तो आप इजीली लिख जाओगे। तो सबसे पहले भाई हम पढ़ते हैं CRA का। CRA का भाई फुल फॉर्म याद रखना आप लोग, आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था। नाम से ही समझ में आ रहा है भाई इसका काम क्या होगा। कोई भी अगर अचानक से प्रॉब्लम हो जाती है इन पांच देशों को, ये तब जो है हेल्प करेगा, पैसे वगैरह प्रोवाइड कराएगा। अब ये जो CRA है ना, जो आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था है ना, इसको भाई बनाया क्यों गया था? क्योंकि भाई दबाव वगैरह झेलने के लिए। मान लो कोई अचानक से कोई प्रॉब्लम आ जाती है, कोई फाइनेंशियली भी प्रॉब्लम आ जाती है, तो उस चीज़ के लिए बनाया गया था। साथ ही साथ भाई सहयोग को बढ़ावा देने के लिए, ये पांच देश आपस में एक दूसरे की हेल्प कर सके, इस वजह से बनाया गया था। क्योंकि भाई जो इसमें CRA में पैसे थे वो तो यही थे ना, 100 अरब डॉलर में से ही तो थे पैसे इनके पास। और ये 100 अरब डॉलर किसके हैं भाई? ये टोटल पांच कंट्रियों के ही तो हैं। तो एक तरीके से आपस में एक दूसरे की हेल्प ही तो कर रहे हैं ये। साथ ही साथ भाई जो वित्तीय सुरक्षा तंत्र है इनका, उसको मजबूत करने के लिए भी भाई बनाया गया है इसे, यानी कि पैसों का जो लेन देन हो रहा है एक देश से दूसरे देश में, इस चीज को और ज्यादा सिक्योर बनाने के लिए CRA को बनाया गया था। और किस लिए बनाया गया था भाई? अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्थाओं को निर्मित करने के लिए भी भाई बनाया गया था CRA को। यानी कि कुछ ऐसे डिपार्टमेंट की जरूरत पड़े जिनसे भाई पांच देशों की हेल्प हो सके या और किसी देश की हेल्प हो सके, इस वजह से भी बनाया गया था CRA को, यानी कि आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था। अब भाई ये जो CRA है, यानी कि आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था जो है, इसमें अगर मान लो कोई मुद्दा आया, मान लो किसी देश को प्रॉब्लम हो रही है, फॉर एग्जांपल मान लो भारत में कोई दिक्कत आ गई, तो भारत भाई इसके पास गया पैसे मांगने, तो यहाँ पे भाई बैठक होगी, यानी कि बातचीत तो होगी, ये थोड़ी है जाके छोड़ते ही सीधा पैसे दे देंगे, तो नहीं, यहाँ पे बैठक होगी, फिर बातचीत होगी, ये पांच देश के यहाँ पे नेता आए होंगे, फिर बातचीत करके डिसीजन लेते हैं वो कि भाई कैसे क्या चीज जो है होनी चाहिए, पैसे कितने देना चाहिए या फिर उन पैसों का कहाँ कहाँ पे यूज होना चाहिए, ये सारे डिसीजन जो है लिए जाते हैं। अब ये जो डिसीजन लिए जाते हैं तो ये इसके भी दो लेवल है, यानी कि ये डिसीजन टू स्टेप लिए जाते हैं, दो लेवल पे लिए जाते हैं। पहला लेवल जो है भाई वो है तुम्हारा गवर्निंग काउंसिल, जिसे आप लोग कह सकते हो शासी परिषद, और दूसरा है भाई स्थायी समिति। अगर इजीली मैं आप लोगों को समझाऊं ये क्या चीज है, तो CRA को भी भाई इन लोगों ने आगे दो तरीके से, एक तरीके से छोटे डिपार्टमेंट बना दिए CRA के भी, कि पहले भाई यहाँ पे बैठक होगी, फिर यहाँ पे बैठक होगी, यानी कि अलग अलग मुद्दों के लिए अलग अलग बैठक जो है इन लोगों ने बना दी एक तरीके से। जैसे भारत में आप देखते हो भाई लोकसभा राज्यसभा अलग अलग तरीके की बैठक होती है ना, इस तरीके से भाई यहाँ पे भी इन लोगों ने एक तरीके से सिस्टम बना दिया एक टाइप का बैठक का। तो पहले वाले का नाम है भाई आप लोगों का गवर्निंग काउंसिल और दूसरे वाले का नाम है स्थायी समिति। तो ये चीज आप याद रखिएगा। अब भाई इसमें कैसे डिसीजन लिए जाते हैं वो पढ़ते हैं भाई। अब ये जो आप लोगों की पहली वाली है गवर्निंग काउंसिलिंग, अब इसमें निर्णय जो होंगे तो इसमें भाई सबकी सहमति ली जाएगी, यानी कि पांच देशों से जितने भी नेता वेता आए होंगे सबकी जो है सलाह ली जाएगी, सबकी सहमति ली जाएगी। क्यों? क्योंकि भाई इसमें छोटे मोटे मुद्दों पर बातचीत होती होगी, इस वजह से ही तो भाई इतनी आसानी से जो है ये वोट वोट करवा के और इजीली डिसीजन ले ले रहे हैं। बस इतना ही याद रखना है आपको। और जो दूसरा वाला था आप लोगों का डिपार्टमेंट, जिसे आप स्थायी समिति कह सकते हो, इसमें अगर डिसीजन लिए जाते हैं तो इसमें कैसे लिए जाते हैं भाई डिसीजन? इसमें आप लोगों को नॉर्मल अगर पांच देश से जो नेता वगैरह आए हैं सिर्फ उनकी सहमति ही नहीं चाहिए, बल्कि उनकी बहुत ज़्यादा सहमति चाहिए, भारी मतदान चाहिए। मान लो किसी ने मना कर दिया या कुछ देशों ने मना कर दिया तो वो डिसीजन जो है वहीं थम जाएगा। सहमति जो है बहुत ज़्यादा चाहिए, बहुमत प्रणाली जो है बहुत ज़्यादा, यानी कि वोट वगैरह कराए जाते हैं यहाँ पे, तो वोट वगैरह ज़्यादा चाहिए। और अगर मान लो कोई नॉर्मल सा यहाँ पे डिसीजन वगैरह लेना है तो, तो फिर भाई यहाँ पे भी क्या होता है वही सेम प्रोसेस, यानी कि सबकी जो है सहमति ले ली जाती है, बस सबसे सलाह वाला ले ली और हो गया, डिसीजन ले लेता है, दैट्स इट. अगर कोई स्पेशल है तो भाई यहाँ पे जो है आप लोगों को विशेष बहुमत चाहिए, विशेष वोट वगैरह जो है चाहिए होता है, यानी कि ज़्यादा वोट की ज़रूरत यहाँ पे पड़ती है डिसीजन लेने के लिए। तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया दोबारा से समझाता हूँ। देखो भाई ब्रिक्स ने क्या करा, दो तरीके से अपनी एक डिपार्टमेंट बना दिए, एक तो है बैंक और दूसरा आप कह सकते हो एक तरीके से संसद कह सकते हो। अब संसद के भाई क्या होते हैं, दो सदन होते हैं, तो इसने दो सदन में भाई कौन कौन से बना दिए आप देखोगे, इनने पहला बना दिया भाई गवर्निंग काउंसिल और दूसरा बना दिया भाई आप लोगों का स्थायी समिति। अब इन दोनों में भाई अलग अलग लेवल पे जो है मतलब अलग अलग टाइप से डिसीजन जो है लिए जाते हैं, बस इतना याद रखिएगा और कुछ नहीं। अब पढ़ते हैं भाई आप लोगों का न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में, यानी कि मैंने आप लोगों को बताया था ना ब्रिक्स के भाई क्या होता, दो संस्थाएं बना दी थी, एक तो था हमारा बैंक, वो है हमारा न्यू डेवलपमेंट बैंक, और दूसरा है हमारा संसद टाइप भाई इन लोगों ने एक डिपार्टमेंट बना दिया था जिसका नाम है भाई CRA, फुल नाम बोलूं तो भाई आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था। तो अब भाई हम इसके बारे में पढ़ेंगे न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में, और ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब भाई इसकी स्थापना कहाँ पे हुई थी भाई? इसकी स्थापना हुई थी भाई आप लोगों की शंघाई में, और शंघाई कहाँ है भाई? ये चीन में हुआ था। यहाँ पे बैठक बैठक हुई तब जाके जो है NDB को बना दिया गया। अब क्यों हुई थी भाई, क्या पर्पस था इस मेन इस बैंक को बनाने का? तो वो तो भाई इसके नाम से ही पता लग रहा है, न्यू डेवलपमेंट बैंक, यानी कि विकास करने के लिए, डेवलपमेंट यानी कि विकास करने के लिए ही भाई इस बैंक को बनाया गया था, ताकि पांच देशों को अगर भाई विकास वगैरह करने करना पड़े या करने की जरूरत पड़े या करने के लिए पैसे वैसे चाहिए तो ये क्या करता था, ये बैंक इन सबकी मदद करता है। तो इस वजह से जो है इसकी स्थापना की गई। साथ ही साथ और क्या करता है भाई ये, ये जो ब्रिक्स के जो पांच देश हैं, सदस्य देश हैं, इन सब के बीच में सहयोग को मजबूत करने का काम करता है। साथ ही साथ भाई संतुलित विकास को बढ़ावा देता है, उसमें योगदान देता है ये, यानी कि ये कहता है भाई सतत विकास करो। सतत विकास का मतलब भाई मैंने आप लोगों को पिछले चैप्टर में बताया था, एक ऐसा विकास करने पे ज्यादा बल देता है NDB जिससे पर्यावरण को कम से कम नुकसान पहुंचे और आने वाली पीढ़ी को भी क्या है उसका फायदा मिलता रहे। बाकी भाई कुछ और छोटे मोटे सेक्टरों के लिए भी काम करता है, यानी कि पैसे वगैरह देता है ये वाला बैंक। वो कौन कौन से छोटे छोटे सेक्टर है, फॉर एग्जाम्पल भाई किसी देश में स्वच्छ ऊर्जा की जरूरत है तो उस चीज़ के लिए पैसे देता है, परिवहन को अच्छा बनाना है तो उस चीज़ के लिए पैसे देता है, अवसंरचना यानी कि भाई कोई पुल बनाना है, बांध बनाना है, कोई बिल्डिंग बनानी है तो उस चीज़ के लिए भाई भी पैसे देता है। साथ ही साथ सिंचाई वगैरह को बढ़िया बनाना है, कृषि वगैरह को बढ़िया बनाना है उस देश में, तो उस चीज़ के लिए भी पैसे देता है। और स्थायी शहरी विकास के लिए भी पैसे देता है। साथ ही साथ जो आर्थिक विकास अगर किसी देश को करना है पांचों देशों में से, तो उनको भी मदद करता है, सहयोग करता है। अब इसका मुख्यालय भाई मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूं कि इसका मुख्यालय है शंघाई में, जो आप लोगों का चीन में है। अब थोड़ा बहुत भाई इसके काम वगैरह भी देख लो, इसने कुछ काम जो करे होंगे। तो पहला काम जो है भाई इसने जो करा है, फॉर एग्जाम्पल मुंबई में जो मेट्रो रेल है, या दिल्ली गाजियाबाद में जो मेट्रो रेल है, या इस जैसी और भी बहुत सारी नई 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 परियोजनाओं में क्या करा है इसने, भारत की हेल्प करी है, बहुत ज़्यादा मदद करी है। अब मदद कैसे करेगा भाई, इनने पैसे दिए हैं, पैसे प्रोवाइड कराए हैं भारत को, और भारत ने तब जाके जो है ये मुंबई में मेट्रो रेल बना पाया है भारत, और दिल्ली गाजियाबाद में भी मेट्रो खड़ी कर पाया है भारत। और ये सारा पैसा कहाँ से आया था भाई, NDB की तरफ से जो है पैसा आया था। साथ ही साथ भाई नवीकरणीय ऊर्जा के लिए जो स्रोत भारत ने डेवलप करे हैं, जो भारत ने ऊर्जा बिजली वगैरह प्रोवाइड करा रहा है भाई भारत पूरे भारत में, तो इस चीज़ के विकास के लिए भी भाई इसने बहुत ज़्यादा पैसे दिए। और इस जैसी और भी बहुत सारी परियोजनाओं के लिए भी इसने पैसे दिए हैं भारत को। और देखते हैं भाई और क्या करा इनने भारत के लिए। और भाई इनने लगभग 4.2 बिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ 14 भारतीय परियोजनाओं को मंजूरी दी है। यानी कि इनने हमारी 14 जो विकास करने के हमने प्लान वगैरह करे थे, परियोजनाएं वगैरह बनाई थी, प्लानिंग वगैरह करी थी, तो उसमें भाई इसने लगभग लगभग 4 बिलियन अमेरिकी डॉलर भाई इनने प्रोवाइड करा के हमारी हेल्प करी थी। तो ये चीज़ भी भाई याद रखना। साथ ही साथ और क्या करा है भाई इसने, 2020 में जो भाई भारत के ग्रामीण इलाके हैं, जो गांव वाले इलाके हैं, उनमें भाई रोजगार बढ़ाने के लिए वहाँ पे भाई अच्छे स्ट्रक्चर यानी कि वहाँ पे हॉस्पिटल वगैरह बनाने के लिए, स्कूल वगैरह बनाने के लिए, पानी की सुविधा वगैरह बनाने के लिए, तो बहुत सारे ऐसे बुनियादी ढांचे बनाने के लिए इसने क्या करा है, वहाँ पे ऋण दिया है। और कितना ऋण दिया है भाई भारत को इसने, वन बिलियन अमेरिकी डॉलर का भाई इनने ऋण दिया है और समझौता किया है। तो ये सारी चीज़ें भी भाई इसकी याद रखना, सिंपल सा है, थोड़ा भाई कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, थोड़ा बहुत याद रखोगे, थोड़ा अच्छे से समझने की कोशिश करोगे तो आप लोगों को याद रहेगा। बस इतना ही था भाई इस हेडिंग में। अगर ये हेडिंग ना समझ में आई हो तो प्लीज़ दोबारा से देखने की कोशिश करना ध्यानपूर्वक, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। बढ़ते हैं भाई आप लोग नेक्स्ट टॉपिक की ओर। नेक्स्ट टॉपिक है भाई आप लोगों का, वो है भारत के लिए ब्रिक्स का महत्व। ऊपर जो पढ़ा था भाई हमने वो ये पढ़ा था कि भाई विश्व में ब्रिक्स की भूमिका क्या थी या ब्रिक्स की भाई योगदान क्या दिया है विश्व व्यवस्था में, तो वो सब चीज़ें पढ़ी थी। अब हम पढ़ रहे हैं भाई भारत के लिए क्या महत्व है भाई, क्या ज़रूरत है ब्रिक्स की, या भारत जो भारत के लिए क्या हेल्प करी है भाई ब्रिक्स ने, तो वो सब चीज़ें अब स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे। क्वेश्चन बनता है भाई यहाँ से भी, तो थोड़ा ध्यान से जो है इसे समझिएगा, ठीक है। तो भाई देखते हैं अब भाई भारत जो है वो क्या करता है भाई, आर्थिक परामर्श के साथ साथ वैश्विक मुद्दों पर भी भाई ब्रिक्स की क्या करता है, ताप, ताकत का उपयोग करता है। यानी कि भारत ब्रिक्स से आर्थिक विकास करने के लिए सलाह वगैरह तो लेता है, ऊपर से भाई इसके बैंक वगैरह से पैसे भी लेता है ब्रिक्स के, अभी NDB पढ़ा है हमने, उससे पैसे वगैरह भी लेता है, उससे सहयोग लेता है, उससे हेल्प वगैरह भी लेता है। और सिर्फ इतना ही नहीं करता, साथ ही साथ जो विश्व लेवल के मुद्दे होते हैं, विश्व लेवल के कौन से मुद्दे भाई अभी ऊपर बताए भी तो मैंने आप लोगों को, आतंकवाद हो गया, जलवायु परिवर्तन हो गया, या खाने पीने से रिलेटेड खाद्य हो गया, और आप लोगों का ऊर्जा सुरक्षा हो गया, या संस्थानों में सुधार वगैरह हो गया, या इसके जैसे और भी विश्व लेवल के जो भी मुद्दे हैं उन पर भी भाई भारत क्या करता है, ब्रिक्स की जो ताकत है ना इसका यूज करता है, इसका उपयोग करता है। अब वो कैसे भाई, ये ब्रिक्स से हेल्प लेता है। मान लो भारत में अगर मान लो खाद्य संकट आ जाए, खाने पीने से रिलेटेड संकट आ जाए, तो ये क्या करेगा, ब्रिक्स में पांच देश हैं टोटल, तो ये उसकी हेल्प लेगा भारत। तो ये एक पहले फायदे की बात है, पहले महत्व की बात है भाई भारत के लिए। तो याद रखना, स्टेप बाय स्टेप सारे महत्व पढ़ा रहा हूँ, सारी फायदे की बात पढ़ा रहा हूँ भाई, ब्रिक्स जो है किस तरीके से हेल्प करता है भारत की। अब मैंने आप लोगों को ऊपर पढ़ाया था भाई जो NDB है आप लोगों का, यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है, और ये विश्व ये किसका है भाई, जो ब्रिक्स है, ब्रिक्स की एक संस्था है NDB। तो ये क्या करता है भाई, ये भारत को विकास करने के लिए, बुनियादी ढांचे खड़े करने के लिए, सतत विकास करने के लिए क्या करता है, संसाधन जुटाता है, उसे पैसा वगैरह देता है और सामान वगैरह प्रोवाइड कराता है, और भी जितने भी संसाधन वगैरह लगते हैं उन सबको जुटाने में हेल्प करता है भारत के। साथ ही साथ जिससे जो लाभ वगैरह होगा तो उस चीज़ से भारत को ही फायदा होगा, यानी कि लाभ कमाने में भी मदद करता है NDB भारत की। तो ये भी भाई दूसरा महत्व हो गया भारत के लिए ब्रिक्स का। बढ़ते हैं भाई तीसरे की ओर। तीसरा है भाई, ये थोड़ा नेगेटिव है भाई, ये थोड़ा भाई नेगेटिव है, यानी कि हमारा फायदे की बात नहीं है, ये एक तरीके से नुकसान की बात है। और नुकसान मतलब उस तरीके से नुकसान की बात नहीं है, आप पढ़ोगे अभी समझ जाओगे किस तरीके से नुकसान की बात है, इस वजह से इसे मैथ में डाला गया है। देखो भाई क्या होता था, जब शीत युद्ध आपने पढ़ा होगा ट्वेल्थ क्लास में, उसमें बताया गया था, तो भाई शीत युद्ध किसके बीच में हो रहा था? पहला तो अमेरिका के बीच में, दूसरा किसका हो रहा था? रूस के बीच में, या आप सोवियत संघ भी उसे बोल सकते हो। तो इन दोनों के बीच में भाई शीत युद्ध चल रहा था, और भारत ने भाई किसका साथ दिया? भारत ने किसी का भी साथ नहीं दिया, और इस वजह से ही भारत जो है दोनों से ही बचा रहा और अपना विकास करता रहा। लेकिन भाई ब्रिक्स ने क्या कर दिया, जब से ब्रिक्स बना है तो भारत भाई अब बीच में जो है नहीं रह सकता। भारत को या तो फिर इसके साथ ज़्यादा जुड़ना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा पूरी तरीके से कि मैं ज़्यादातर इसके साथ हूँ, या ये दिखाना पड़ेगा कि ज़्यादातर इसके साथ हूँ, जबकि भारत ऐसा नहीं चाहता। अब ऐसा क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि भाई जो ब्रिक्स देश थे पांच, पांच में से एक रूस भी तो था, तो ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा भाई अमेरिका को कि ये क्या कर रहा है, रूस के साथ ज़्यादा जुड़ रहा है, यानी कि रूस का साथ ज़्यादा दे रहा है भारत। तो ऐसे में क्या है, नुकसान की बात है भारत की। तो I hope आप लोगों को जो है ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं भाई अपना फोर्थ पॉइंट की ओर। फोर्थ है आप लोगों का, मैंने आप लोगों को बताया था जो ब्रिक्स था इसने क्या करा था, जो अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय एवं मौद्रिक प्रणाली है इसमें सुधार करने का प्रयास करा, इसे और बेहतर बनाने की कोशिश करी है। यानी कि जो विश्व में भाई जो पैसों का लेन देन वाला सिस्टम चलता है पूरा, इन सबको बेहतर बनाने की कोशिश करी है ब्रिक्स ने। साथ ही साथ भाई जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था है या अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उनको न्यायपूर्ण और संतुलित बनाने की भी भाई कोशिश करी है ब्रिक्स ने। तो इन सबसे भाई देखा जाए तो इनडायरेक्टली फायदा किसे है? ब्रिक्स के पांच देशों को ही तो है इनडायरेक्टली देखा जाए, क्योंकि ब्रिक्स के पांच देशों में भाई आप रूस ले लो और साथ ही साथ भाई आप लोग चाइना को ले लो, ये दो देश जो हैं ये तो भाई विकसित देश है और इन्हें कोई दिक्कत नहीं है। बचे कौन भाई? तीन देश। तीन देश में से एक भारत भी है जो विकासशील देश है, जिसकी जो है बड़ी बड़ी संस्थाओं में ज़्यादातर नहीं सुनी जाती है। तो इस वजह से भारत के फायदे की बात हुई कि नहीं हुई ये भी, तो आप लोग ये पॉइंट भी अच्छे से समझ चुके होंगे। बढ़ते हैं भाई अगला पॉइंट, ये भी भाई मैंने आप लोगों को ऊपर ही पढ़ा दिया था कि जो ब्रिक्स है ये क्या करता है भाई, भारत को आतंकवाद के खिलाफ लड़ने के लिए भाई क्या करता है, एक मंच प्रोवाइड कराता है, एक मंच देता है, उसके लिए भाई पैसे वगैरह देता है, हथियार वगैरह प्रोवाइड कराता है, हेल्प करता है, उसके खिलाफ नीतियां बनाने, प्लानिंग करने में जो है भारत की मदद करता है ब्रिक्स। तो ये चीज़ भी भाई आप लोग समझ चुके होंगे। पढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। ये पॉइंट भी भाई मैं आप लोगों को ऊपर ही समझा चुका था। मैंने आप लोगों को बताया था जो भाई बड़ी बड़ी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं, फॉर एग्जांपल यूएनओ है, यूएनओ के भाई बहुत सारे अंग हैं, उनमें से एक था आप लोगों का सुरक्षा परिषद, ठीक है। तो यूएनओ की जो संस्थाएं हैं भाई सुरक्षा परिषद, उसमें भाई भारत क्या चाह रहा है, भारत चाह रहा है कि भाई वो परमानेंट वाला मेंबर बन जाए उसमें, और एक बार भारत भाई बन गया ना तो बहुत पावरफुल देश हो, हो जाएगा भाई भारत। लेकिन मैंने आप लोगों को बताया था चीन जो है भाई हमें ऐसा होने ही नहीं देता। चीन जो है बार बार भाई अपनी वीटो पावर का यूज़ कर लेता है और हमें स्थायी सदस्य बनने नहीं देता। लेकिन अब भाई चीन और भारत जो है दोनों ब्रिक्स में शामिल हो गए हैं, पांच देश में ये दो भी हैं भाई शामिल हो गए, तब चीन जो है वो डायरेक्ट जो है भारत का विरोध नहीं कर पाएगा। और साथ ही साथ मान लो भारत और चीन में जितने भी भाई जो विवाद चल रहे हैं, हो सकता है धीरे धीरे भाई ये ब्रिक्स में रह रह के इन दोनों के विवाद भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाए, उनका समाधान निकल जाए और वो शांति से विवाद सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो फिर भारत भी जो क्या होगा, स्थायी सदस्य बनने के लिए जब दोबारा अप्लाई करेगा तो चीन उसमें टांग नहीं अड़ाएगा और फिर भारत बहुत ज़्यादा शक्तिशाली देश जो है बन जाएगा। तो I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ जो है समझ में आ गई होगी, आप लोगों को कंप्लीट पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। छोटा ही था चैप्टर, ज़्यादा बड़ा नहीं है। बाकी आप लोगों के माइंड में भाई कोई डाउट वगैरह आ रहा है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इंस्टाग्राम पे भी भाई अपना सपोर्ट पूरा ज़रूर दिखाना, उसका भी लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरी टीचिंग में कोई कमी लगी हो तो वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में बताना ताकि मैं इंप्रूव कर सकूं। और भाई मुझे मोटिवेट करने के लिए अगर मेरी टीचिंग पसंद आई हो आप लोगों को तो प्लीज़ लाइक बटन ज़रूर दबाना और एक कमेंट प्यारा से ज़रूर छोड़ के जाना। फिलहाल के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।